रावसेट एक आणकी महराट इतला प्रश्णा आहे कि आज देशाचा स्वाथलतिर दिना है आणि त्यात उध्यों ठाकरेयनी शिवसेना भावनात द्वजारोहन के लिए या पुर्वी मुख्यमंत्री अस्तर्ना ते मंत्रालेयात द्वजारोहन कराईजे उर्च्या 15 अगस अमी शिवसेना भावनावर तिरंगा नेमीज फड़का होतो है अमची विचारधारा तिरंगा न फड़कोनाची कदीश न होती जांची होती त्या सत्ते वराहत आणि महाराष्ट्रा सुद्धा त्य सत्ते वरहत आणि त्यांचा बरुबर एकना शिंदेत ये लक्षा दि अमी तिरंग्या चा नेमी सन्मान केलानी तिरंग्या साथी आमी बलिदान केला है सगयनी तुमी वंटते है ता पुल्या 15 अगश्ला काई करना कुल्या 15 अगश्ला स्वाथं मन्त्रा लहीं चे आवाराजो सोडा हुएनेशा oh my तिया शरकारी मुख्यमन्त्री तीरंगा फढड़के वेल-अहीमान अहीया घ्लमाना कि मुख्यमन्त्री तिरंगास पड़के वेल अभशना में थ्लमानी 1 quattro होता था मंत्र District District 1 there that around question 1 पुख्यमंत्री पदाता निरणाए हाँ आमी एकत्रव सुन जो अभी बोलिए ना चर्चा करिये ना चर्चा तो बहुत उश्वय पे होनी चाहिए जो सेवी में घोटाला हुआ है और सेवी चेर्मन ने आपके आदेश से एक भ्रष्ट उद्योगपती को जीस तरह से प्रोटेक्ट किया है और उसके कंपनी में अपनी इंवेश्मेंट की है सबसे पहले उनका इस्तफा इस्तिपाप तक क्यों नहीं लिया गया उस पर रधान मंत्रिय अगर लाल किले से लाल किले के प लोग तंतरे में हरेशे पे चर्चा होने चाहिए, क्यों नहीं होने चाहिए लेकिन क्या मुदी जी के राज में लोग तंतरों को खुले दिल से सांस लेने देते हो यह उसका अपर बात होगी इनियन सिविल कोड या वन इलक्षन वन नेशन उसमें जरूर दे चर्चा करेगा है लोक तंत्रे में चर्चा को महत्व है चले थैंगे अब ऐसा है जहां पर एड़ टाइब किया जा रहा है जिससे भारत राशेट है वो फ्राउड बिल्टूट करते है ऐसा कोन कहता है कल जम्मु कश्मिर में जो हमला हुआ है अतंकवादियों का उसमें हमारे कैप्टन सहीद कुछ जवानों का बलिदान हुआ है और जब से मोदी की सरकार 3 आई है अब तक 17 अतंक की हमले हुए है और उसमें से 20 से भी ज़्यादा हमारे लश्करी आर्मी जवानों की शादत हुई है 50 से ज़्यादा हमारे जवान गंबे रूप से घायल हुए क्या मोदी जी और उनकी सरकार उस बरह में चर्चा कर सकती है बात कर सकती है अभिमान की बात नहीं है ये आज भी मोदी जी वहां तिरंगा लहरा रहे है और हमारे जवानों का खून नदी की तरह बाहार है चले थैंक्यू विर्शाब अगर मोदी जी कहते हैं कि चर्चा होनी चाहिए आज मोदी जी ने चर्चा सुरू करने चाहिए अगर लोग तंतर देस में बचा है तो चर्चा होगी अरे चर्चा होगि ना मोधी ने चर्चा की बात की है ना तो चर्चा करने से देसको किस ने रोका है 350 कलम हटाया, हमने समर्थन दिया आज कास्मिर की स्थिएति क्या है आब तक पास साल में ये लोग विदान सबा का चुनाव नहीं ले पा रहा है अतंकवादी हमले नहीं रोक सकते है कल शाम को जो हमला हुआ है कैप्टन सई दो जवानों की हत्या बलिदान हुआ है क्या मोदी जी इसके उपर चर्चा करेंगे सदन में करेंगे जिस तरह से देश को लूटा जा रहा है और मोदी जी के आदेश से सेवी चिप मादवी बूच ने अपनी इन्वेश्मेंट पूरी एक ऐसे उद्दग पती के कंपने में किया है जिसके उपर सेवी के ही जान चल रही है यह मंदिल आंडरिंग है पूरी तरह से हदारो करोड का क्या मोदी जी ऐसे विशे पर चर्चा करने के लिए तयार है उसके लिए स्पेशल सेशन बुला लो थैंग्यो हे आहे देशातिल नंबर वन न्यूज नेटवर्क आणि आपन पहाता हात TV9 मराटी काल जी तुमची हित महाराश्राच